हेलो गाइस, मैं शालू और स्वागत है आपका मेरे चैनल शालू ब्यूटी और फैशन में। मैं यहाँ पे ब्यूटी रेमेडीज और फैशन रिलेटेड वीडियोस अपलोड करती हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को विजिट करिए और अगर आपको मेरा काम, मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही यूजफुल टॉपिक शेयर करने वाली हूँ। इसके पहले भी मैंने दो साड़ी रीयूज प्रोजेक्ट शेयर किया था जिसे आप लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया है। तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया। तो आज मैं जो टॉपिक आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि आप अपनी पुरानी कुर्तीज़ को किस तरह रीयूज़ कर सकते हैं। चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। तो जो पहला कुर्ती मैंने अपना रीयूज़ किया है मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। So this is my first reuse kurti. As you can see, ये एक स्ट्रेट कट कुर्ती थी और मैंने ये मुझे टाइट हो गई थी और जैसा कि अंदर में मैंने मार्जिन भी नहीं छोड़ा था, सिलाई जो होता है, तो मैं इसे किसी को देना नहीं चाहती थी क्योंकि इसका जो कलर है आप देख पा रहे हो बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट कलर है। तो मैंने क्या किया, सिंपली इसे बीच से कट कर दिया है। ये देखिए आप, सिंपली इसे बीच से मैंने कट कर दिया है और इसकी जो स्लीव्स थी, स्लीव्स मैंने खोल दिया और स्लीव्स के पार्ट से ही मैंने ये एक डोरी बना ली और डोरी बना के उसी स्लीव से दो टैजल बना के इसमें लगा दिए, जिससे इसका लुक जो है वो इन्हेंस हो गया। सिमिलरली मैंने दोनों साइड में इसी तरह किया है। So this is the overall look of the shrug. ये एक लॉन्ग स्ट्रक में मैंने इसे कन्वर्ट कर दिया है। इसे मैं किसी भी प्लाजो टॉप के साथ या फिर अपने किसी भी शॉर्ट कुर्ती के साथ, लॉन्ग कुर्ती के साथ जिसके साथ इसका प्रिंट मैच होता है, या सॉलिड कुर्तास के साथ इजीली इसे टीम अप कर सकती हूँ। सो आप अगर आपके पास भी कोई इस तरह की कुर्तीज़ है जो टाइट हो गई है, जिसमें मार्जिन नहीं है, आप इस तरह के शॉर्ट या लॉन्ग स्ट्रक्स में अपने कुर्तास को या कुर्तीज़ को कन्वर्ट कर सकते हैं। This is my first kurta reuse idea. So let's move on to the second one. Second one मैंने यूज़ किया है। अगर आप लोगों ने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी साड़ी रीयूज़ का, तो आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने कुछ दिन पहले ये कुर्ता बनवाया था अपनी साड़ी में से, लेकिन इसे मैंने खुद नहीं बनाया था। मैंने उस वीडियो में भी शेयर किया था, मैंने उसे टेलर से स्टिच करवाया था। तो टेलर ने जो बैक नेक होता उसे इतना ज़्यादा डीप कर दिया था कि मैं पहनने में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं थी। मैं बैकलेस के साथ भी पहन रही थी तो मुझे बहुत अजीब सा फील हो रहा था, लेकिन ये प्रिंट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था। तो मैंने क्या किया, इसका अपर पार्ट काट दिया और अपर पार्ट काटने के बाद सिंपली मैंने एक बेल्ट लगा दी, अंदर में कपड़े का एक बेल्ट लगा दिया क्योंकि ये अंदर की साइड है तो मैंने इस कलर को इसमें अटैच किया है और एक इसमें इलास्टिक लगा दी अपने वेस्ट के अकॉर्डिंग और ये एक शॉर्ट स्कर्ट में कन्वर्ट हो गई है। ये नी के नीचे तक आती है, आप देख पा रहे हो ये एक स्कर्ट बन गई है।
तो अगर आपके पास भी इस तरह का कुर्ता है या अनारकली है जिसे आप यूज़ नहीं करते हो, अगर आपके पास लॉन्ग अनारकली है तो आपका लॉन्ग स्कर्ट उसमें से ईजिली निकल जाएगा। अगर आपका शॉर्ट अनारकली है मेरी तरह तो ये इस तरह का आपका स्कर्ट ईजिली निकल जाएगा। तो आप पिक्चर में देख पा रहे हो कि पहले ये कैसा था और अभी मैंने इसे कैसे कन्वर्ट किया है। So this is my second kurta reuse. तो जो थर्ड कुर्ता है, और अगर हाँ वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा आईडी है Shalu beauty and fashion, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं थर्ड कुर्ती आपको दिखाती हूँ। So this is third reuse idea, as you can see. ये जो है आप लोगों में से बहुतों के पास I hope ये कुर्ती होगी क्योंकि ये ऑनलाइन परचेज की कुर्ती है। This is by the brand Janasya. तो इसके साथ एक स्टोरी हुई है। एक्चुअली मैं जहाँ पे रहती हूँ तो मैंने बहुतों को ये वेयर करते हुए देख लिया था, तो मुझे बिल्कुल भी ये पहनने का मन नहीं हो रहा था। तो मैंने सोचा पहले इसे रीयूज़ किया जाता है, उसके बाद मैं किसी को इसे दे दूँगी। तो ये देखिए, ये मैंने पिपलम टॉप में कन्वर्ट किया है। एज you can see, मैंने अपर बॉडी को जो वेस्ट अपर बॉडी है वो मैंने 15 सेंटीमीटर नाप के उसके बाद नीचे का जो पार्ट था उसे कट कर दिया और नीचे ये इसमें प्लीट्स डाल दिए, जिससे ये पेप्लम आप देख पा रहे हो यहाँ पे प्लीट्स मैंने डाल दिए हैं। और एक चीज़ मैंने, अगर आपके पास इस तरह का कुछ मल्टी कलर का है जिसमें एक से ज़्यादा कलर है और आप उसे अगर टॉप में कन्वर्ट करते हो, तो मैं आपको एक आइडिया देना चाहती हूँ कि अगर जब आप पार्ट निकालते हो और उसमें दो कलर है तो आप जब दोनों को स्टिच करो तो एक प्लेन के साथ एक मल्टी कलर देना, क्योंकि ऐसे अगर आप नहीं करोगे तो एक जगह बस मल्टी कलर आ जाएगा और एक जगह प्लेन फैब्रिक आ जाएगा जो देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन अगर आप इस तरह से सिंक्रोनाइज करके उसे स्टिच करोगे तो वो अच्छा लगेगा देखने में, जैसे मैंने यहाँ पे किया है। एक ये प्रिंटेड फैब्रिक के साथ पहले मैंने ब्लैक को अटैच किया, फिर प्रिंटेड को अटैच किया, फिर ब्लैक को अटैच किया। ऐसे क्या है, ये ऐसा लग रहा है कि इसी का ये टॉप ही है, इसे मैंने कन्वर्ट नहीं किया है। तो अगर आपके पास भी कोई कुर्ती है तो आप इस तरह से इसे कन्वर्ट कर सकते हो, as you can see peplum top में। तो this is my third reuse of old kurti. And मैं आपको और भी एक बात बोलना चाहती हूँ कि इसको पहन के मैंने अपना हॉल वीडियो भी शेयर किया था, Myntra haul video, my first Myntra haul video. तो अगर आप चाहें तो मेरे प्लेलिस्ट में जाके, मेरे हॉल वीडियो की प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं।
तो जो फोर्थ कुर्ती है, फोर्थ कुर्ती को मैंने कैसे रीयूज़ किया है, again this is a online purchase. I bought this kurta from Myntra. तो आप इमेज में देख पा रहे हो, I don't know image में आपको दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। इमेज में आप देखो कुर्ता में जो है वो स्टेन लग गया। I don't know ये स्टेन किस चीज़ का लगा, कब लगा, मुझे बिल्कुल भी ध्यान नहीं था कि ये स्टेन कब लगा। और इसे भी मैंने 1 से 2 बारी पहना था। So use this kurta because इसका जो स्टेन है वो नहीं निकल रहा था। सो मैंने क्या किया, एज you can see अभी भी आप देखो यहाँ पे जो है वो थोड़ा सा स्टेन दिख रहा है ये। तो मैंने क्या किया कि जो जहाँ तक स्टेन का पार्ट था उससे थोड़ा नीचे उसे कट किया और इसे एसिमेट्रिक का टेल कुर्ता एसिमेट्रिक का जो लुक होता है मैंने इसे दिया है, जिससे इसका जो स्टेन का पोर्शन है वो भी कट आउट हो गया। और इस तरह की कुर्ताज आजकल बहुत ज़्यादा इन है, तो आपके पास भी अगर कुछ ऐसा कुर्ता है जिसमें स्टेन लग गए हो तो आप इस तरह से इसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और नेक्स्ट मैंने क्या किया, पीछे का जो पोर्शन था वो सामने से मैंने लॉन्ग रखा, हाई लो का कॉन्सेप्ट मैंने दिया है। और ये प्लेन, बिल्कुल भी प्लेन स्ट्रेट कट था, लेकिन मैं इसे एप्पल शेप का शेप दिया है, थोड़ा सा गोलाई में मैंने इसे सिला है। कॉन्सेप्ट प्लस एसिमेट्रिक का कॉन्सेप्ट मैंने इस कुर्ताज के साथ किया है, जिससे ये शॉर्ट कुर्ता में कन्वर्ट हो गया। आप इसे जीन्स के साथ पेयर अप करोगे, इस तरह के कुर्ताज अगर आप यूज़ करते हो तो ट्रस्ट मी गाइज ये इतना अच्छा इंडो वेस्टर्न लुक देगा। तो ज़रूर अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का कुर्ता है तो आप इस तरह का कुछ ट्राई करें, कन्वर्ट करें अपने कुर्ताज को into new one. And if you enjoy watching my video, do subscribe my video and don't forget to press the bell button for upcoming notification of my video. तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपका एक एक सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके लिए सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, लेकिन मेरे लिए आप लोगों का प्यार बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Please be a part of my family. Fifth और last reuse of my kurta है, मैं आपको वो दिखाती हूँ। सो ये देखिए, ये मैंने एक लोकल शॉप से परचेस किया था। एज मेरे फॉलोवर हो, you must be known to this fact that blue is my favourite colour, indigo is my favourite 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 colour. भी ब्लू देखती हूँ मुझे बस वही पसंद आ जाता है। तो I was just window shopping और ये कुर्ता पे मेरी नज़र गई थी क्योंकि इसका प्रिंट मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो मैंने ये कुर्ता परचेस किया था। बट घर आके मैंने इसे ट्राई किया तो ये बिल्कुल भी लॉन्ग अनारकली कुर्ता था, एंकल लेंथ के थोड़ा सा ऊपर आता था। लेकिन कभी कभी क्या होता है ना, आपका जब अनारकली का घेर कम होता है, ए लाइन का जो घेरा होता है वो कम होता है, तो आपके हिप के पास आके वो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील कराता है आपको, जिससे आपको चलने में या फिर वॉक करने में थोड़ी सी परेशानी होती होगी। वो बहुत सारी गर्ल्स ने ये प्रॉब्लम फेस की होगी कभी ना कभी। तो इस कुर्ता के साथ भी यही हुआ था, बट मैंने इसे लिया था तो मैंने सोचा इसे रीयूज़ किया जाए। तो एज it is ये देखिए जो प्लैकेट का पोर्शन है यहाँ से मैंने उसे कट कर दिया। ये as you can see placket के पोर्शन के पास से मैंने इसे कट कर दिया और दोनों फ्लेयर्स को खोल के फ्रंट में मैंने बस इसमें इसे प्लीट्स डाले हैं। ये फ्रंट में मैंने इसे प्लीट्स डाला है और बैक में मैंने इसे प्लेन रखा है, क्योंकि इसमें इतना कपड़ा नहीं था कि मैं बैक साइड में भी इसमें प्लीट्स डाल पाऊँ। So I decided to put all the pleats in front side to give it a very nice look. मेरा सांगरिया ब्रांड बहुत ज़्यादा फेवरेट है, तो सांगरिया में इस तरह की कुर्तीज़ बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी ट्यूनिक्स में, टॉप्स में। तो वहीं से इंस्पायर होके मैंने इस कुर्ता को कन्वर्ट किया है। As you can see the pleats, और मैंने इसमें कुछ भी चेंजेस नहीं किए हैं, बस एक चेंज किया है, मैंने ये दो टैजल इसमें ऐड किए हैं। ये टैजल भी मेरी एक पुरानी कुर्ती में से निकला था जिसे मैंने अच्छे से रख दिया था। मैं कुछ भी वेस्ट समझ के नहीं फेंकती हूँ, मैं हमेशा उसका रीयूज़ करती हूँ। मेरी ब्यूटी रेमेडीज़ भी देखते होगे तो आपने बहुत सारी मेरी वीडियोज़ ऐसी देखी होगी जिसमें मैंने वेस्ट का use as a main ingredient किया है। प्लीज़ मेरी ब्यूटी रेमेडीज़ की वीडियो को भी उतना ही प्यार दीजिए जितना आप मेरी फैशन रिलेटेड वीडियोस को दे रहे हैं। Please do visit my channel and if you like do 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 subscribe my channel यार। सो ये देखिए, this is the fifth and last use of my kurti. So that's it for today's video. I hope this video is helpful for you. अगर वीडियो हेल्पफुल रहा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी बहुत ही अच्छी कंटेंट के साथ। Till then be healthy, be happy, take care and bye bye.